एक और बड़ी अपडेट ये है कि इसराइल ने अब इस बात को मान लिया है कि उसे युद में दूसरा मोचा खोलना पड़ सकता है लेबनान की तरफ से अचानक खमले इतने ज्यादा तेज हो गये है कि अब हिजबुला को रोकना उसके लिए बहुत जरूरी हो गया है गाजा में हमास इसराइल के 44 स्थानिकों को खक्म कर चुका है, वहीं अब हिजबुल्ला भी चुन-चुन कर इसराइल के स्थानिकों को टागेट कर रहा है यह गाजा नहीं है, यह हमास भी नहीं है, यह है उत्तरी इसराइल लेबनन से लगे हुए इस इलाके में जैसे जहन्नुम की आग जल रही है इस्रेल अब लेबनन को गाजा बनाने की तयारी में जुट गया है क्योंकि हिस बुल्ला ने इस हमले को अंजाम दिया है इस्रेल और लेबनन बॉर्डर पर हुआ ये हमला एंटी टैंक मिसाइल से किया गया है तावा किया जा रहा है कि इस हमले में इस्रेल के कई सैनिक बूरी तरह भायल हुए है अगर ये हमला बड़ा लगा तो इस अटैक को देखिए हेजबुला के लड़ा के रमीम बैरक के पास एंटी टैंक मिसाइल पायर करते है और फिर होता है ये धमा का इस वक्त लेबनन और इस्रेल के बॉर्डर पर ऐसा युद्ध चल रहा है कि घासा में हो रहे हमले छोटे लगिंगे हेजबुला ने अपनी सबसे खतरनाक स्नाइपर पोर्स उतार दी है हेजबुला ने अपने एंटी टैंक दस्तों को इस्रेल की पूस्ट पर लगातार हमलों का ओडर जारी किया है इन धमाकों ने एक बड़ी गारंटी देती है इन हमलों ने साफ कर दिया है कि अब इस्रेल लबनन को माफ नहीं करेगा इस्रेल की रक्षा मंत्री की बड़ी धमकी देखिए इस्रेल की वानिंग बहुत साफ है उसने जो हाल फिलिस्तीन के घाजा का किया है यही हाल वो लबनन की राजधानी बेरूट का कर सकता है यानि इस्रेल ने अब जो पहले गाजा का हाल किया है वही वो बेरूट को दूसरा गाजा बना कर करेगा सवाल है कि इस युद में कितने गाजा बनेंगे हिजबुल्ला का एक और हमला देखिए हिस्बुल्ला ने इस वक्त इसरेल की नाक में दम कर दिया है इसरेल को दूसरा मूर्चा खोलने के लिए मजबूर कर दिया है हिस्बुल्ला इस वक्त इसरेल के लिए सबसे बड़ी टेंशन बन चुका है क्योंकि हिजबुल्ला ने साफ कर दिया है कि वो हमास के लिए अब कुछ भी करेगा और वो इस्राइल पर हमले जारी रखेगा हिदना फिल ऐयाम अल्कलीला अल्मादिया मौज जडीदा मिन अल्टिदात मिन नतिन्याहू मिन गलेंट मिन गनेट्स मिन आखरीन बातिजाह लुबनान वसबबु हुआ इर्तिफाँ मस्तवल कलक बिटिजाह में यजरी फियादी जबहा वा इर्तिकाई हा कम्मन वनौण वा उम्मकन तबहां नहीं से नस्तमिर फियादल मौकिफ फियादल अदाए यह लेबनन और इस्राइल के बॉर्डर पर यारून इलाका है हिजबुला के अटैक के बाद इस्राइल लगातार दक्षनी लबनन पर बंबारी कर रहा है इसी लिए डर है कि अब इस्राइल बेरूत को दूसरा गाजा बना सकता है हिजबुला के महासचीव हसन नसरल्ला ने अपने भाशण में ऐसी बाते कहीं है कि इससे साफ है कि इसराइल और फलिस्तीन के बीच चल रही जंग लंबी चलेगी खत्रा है कि इसमें दस गुना जादा मौते होंगी टारगेट पर अब ऐसे ऐसे ठिकाने होंगे जिसके बारे में सुनकर कोई भी चौक जाएगा ये बात पहले से साफ है कि हिजबुला के पीछे इरान है इरान से जैसे ये आरडर मिलता है हिजबुला इसराइल को टारगेट करता है ये इरान का ऐसा प्लैन है जिसमें हिजबुला के हमलों के बाद इसराइल बुरी तरह उलच कर रह गया है एरान ने अब ये साफ कर दिया है कि जो भी इसलामिक देश अब इसराइल के खिलाफ नहीं वो घाजा की तबाही में बराबर का साज़तार है मिलत हाई मुसल्मान इन दामाई ये नंग खुद मीदानन कि दर जमानी के खुद बरादरान इशन दर गज़ बर जमीन मीरीज़त दुलत हा बराए मनाफ़ इक्तिसादी सुख्ट माशीन जंगी इसराइल रा तामीन कुनन लेबनन बॉर्डर पर चल रही लड़ाई से अलग अगर घाजा पट्टी को देखा जाए तो इस वक्त वो इसराइल की बंबारी में खंडर बनता जा रहा है 11,000 से स्यादा लोग मारे जा चुके हैं इन में 5,000 तो सिर्फ बच्चे हैं ऐसे में इसराइल की धंकी गया हिजबॉल्ला को डरा पाएगी क्योंकि नेतनियाहू ने साफ कर दिया है कि युद्द करना हिजबॉल्ला की जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती साबित होगी देखा जाए तो हिजबॉल्ला वो संगठन है जैसे एरान से पूरी मदद मिलती है और इरान हिजबॉल्ला को इजबॉल्ला के खिलाफ एक बड़े हथियार के तोर पर इस्तेमाल भी करता आया है लेकिन इजबॉल्ला का हाल हमास्क जैसा करने का फैसला किया तो लेबनन में वर्ष 2006 वाले युद्ध की तबाही दोराई जा सकती है 2006 में हिजबॉल्ला और इरान के बीच 34 दिन तक युद्ध चला था तब इजबॉल्ला के 121 सैनिकों को मिलाकर 160 लोग मारे गए थे जबकि हिजबॉल्ला के 2500 लड़ाकों समेट लेबनन के 1200 लोगों की मौत होई थी हम अपनी वीडियो लाइवेरी से 17 वर्ष पहले लड़े गए इस युद्ध की तज़्वीरे निकाल कर लाएं ताकि इस बात का अंदाजा लगाया जा सके कि इजबॉल्ला को नेतनियाहू की धमकी को बहुत गंभीरता से लेना होगा क्योंकि इसरेल अब बेरूत को दूसरा घासा बना देगा ये वो साफ साफ कह रहा है 2006 का इसरेल लेबनन युद्ध संयुक्त राश्र के दखल के बाद सीज फायर के साथ खत्म हुआ इसरेल के टैंक लेबनन के अंदर खुस गये थे तब भी इसरेल का मरकावा टैंक सबसे खतरना की युद्ध मशीन बनकर लेबनन पर तूट पड़ा था हालाकि सीज फायर के बाद इसरेल को बड़ा घाटा हुआ उसकी फाज को लेबनन से पीछे हटना पड़ा यही वज़य है कि हिजबुल्ला 2006 में हुए युद्ध को अपनी जीत बताता रहा है क्योंकि इसरेल एक सीना नहीं बलकि मिलीशिया को भी हराने में नाकाम रहा था हालाकि हिजबुल्ला को भी बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था वैसे में अगर यह जंग बढ़ी और लेबनान और इसराइल के बीच युद्ध आरपार का हुआ तो इस बार हिजबुल्ला को बड़ा जटका लग सकता है ऐसे में समझ लीजे कि अगर हिजबुल्ला को जटका लगा तो इसका असार तहरान तक पहुँचेगा वैसे नितन्याहू भी यही चाते हैं लेकिन उनकी ये ख्वाहश अब पश्चिम इश्या को बारूद के धेर पर बैठा चुकी है और इसमें सबसे ख़दरनात बंबारी हिजबुल्ला के दरप से की जा रही है घाजा से अलग इसरेल लेटनन बॉड़क पर जो युद्ध अब तक धीमा चल रहा था उसमें अचानक बारूद की मात्रा बढ़ने से दुनिया में घबराहट फैलती जा रही है उसमें हिजबुल्ला के 73 से ज़ादा लड़ाके इसरेल के अटाक में मारे जा चुके है जबकि इसरेल के 9 सैनिक हिजबुल्ला के हमले में जान गमा चुके है हिजबूला ने इसरेयल के छेकानों पर अपनी जुआला मुखी वाली मिसाइल फायर करनी शुरू कर दी है इस मिसाइल के बारे में नसरल्ला ने बहुत डीटेल में बताया है ताकि इसरेयल को पता चल जाए कि उसके उत्तरी बॉर्डर पर हिद्बॉल्ला इस बार किस तरह के हत्यार लेकर तैयार बैठा हुआ है अब हिजबॉल्ला के महसाचिव, छसन नस्राला की तरफ से जो धंकी आई है वो इस युद को किस लेवल पर ले जाएगी इसे लेकर इसरेयल के प्रधान मंत्री बेनमीन नेतनियाहु ने भी तेवर कड़े कर लिये है अनको ननचेख, अनको लो नाचोर अद लनिचखोन अन्योंद बकेशर अचूफ निसीर अरथोत अबरीट जो बाइडन अनको मेद मारीखीम एत्मिखतो, तत्मिखा शेल अमेमशल अमेरिकानी, तत्मिखा शेल आम अमेरिकानी वैसे है इस बुल्ला को लेकर एज्रैल की मदद करने पहुँचे, अमेरिका को बिना लड़े एक बड़ा जटका लगा है भूमध्य सागर में अमेरिका की समुत्री बीड़े का हिस्सा रहे, पांच कमांडो एक ट्रेनिंग मिशन के दोरान मारे गए हैं अमेरिका की केरियर युएसे स्पोर्ट से ओपरीट करने के दोरान उसकी स्पेशल ओपरेशन टीम, यानी सील कमांडो दस्ते के पांच सैने के खेलिकॉप्टर हद से में मारे गए इस वक्त एज्रेल और अमेरिका के लिए चार एच बहुत बड़ा खत्रा बने हुए हैं इन चारों एच के बारे में बहुत गोर से समझेगा क्योंकि इन चारों एच को इरान का पूरा समर्थक है एच से हमास एच से हेजबुला यानी लबनन का मिलीशिया एच से इराग का मिलीशिया हज्ड अल शाबि एच से हूथी यानी यमन का विद्रोही को इसरेल के शहर टारगट पर हैं और घाजा में बंबारी के खिलाब फेजबुला और हूथी दोनों ने अपना हत्यार गोदाम खोल दिया है लेकिन ऐसे हमलों और घाजा पर बंबारी जारी रखने के बीच नेतन्याहू ने अपना वार ट्रेंगल तयार कर लिया है नेतन्याहू के वार ट्रेंगल में सबसे बड़ा कोना घाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन याहू के वार्ट रेंगल में दूसरा बड़ा कोना लिबनन में हिस्पुल्ला का अंच है जबकि नेतन याहू के वार्ट रेंगल में तीसरा सबसे खतरना कोना है सीर्या जहां से एराक का मिलीशिया हज्द, अल, शाबी इस्रैल के बॉर्डर तक पहुँच सकता है यही वज़े है कि सीरिया पर इस्रैल के एरफोर्स ने हमले तेज कर दिया है यह तीनों जगर इस्रैल के बॉर्डर से लगी हुई है और इस्रैल इन्हें अपने खिलाब सबसे बड़ा खत्रा मानता है इस्रैल के जवावी हमलों को देखकर कोई भी नहीं कहेगा कि इस्रैल अब पीछे हटेगा, उसके रास्ते में जो आएगा इस्रैल अब उसे मिटाना चाहता है फिर चाहे वो हमास हो, हेजबुल्ला हो, यमन हो, या फिर इरान इस्रैल का इरादा पक्का है जो उससे टकराएगा, जूर जूर हो जाएगा